Hello everyone, welcome to your own channel Edu Zone Grammar. Friends, आज हम देखने जा रहे हैं 6th स्टैंडर्ड की एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर जिसका नाम है grandpa tells a story. आमतौर पर देखा जाता है कि जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं वो अपने ग्रैंड चिल्ड्रंस को बहुत अच्छी अच्छी स्टोरी सुनाते हैं और इसी तरह आज की भी हमारी एक स्टोरी है जिसमें ग्रैंडपा अपने ग्रैंड चिल्ड्रंस को बहुत ही अच्छे से एक स्टोरी सुना रहे हैं जिसके अंदर एक मॉरल लेसन भी है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं आज की हमारी story. Grandfather was telling a story to Raunak and his friend. ये स्टोरी आपके टेक्स्ट बुक में पेज नंबर 18 पर है और इस स्टोरी का नाम है टिट फॉर टैट और इसे a jackal and a camel story भी कहा जाता है, लेकिन यहाँ इसका नाम दिया गया है grandpa tells a story. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Grandfather was telling a story to Raunak and his friends. Grandfather एक स्टोरी सुना रहे थे अपने ग्रैंड चाइल्ड रौनक को और उसके पूरे फ्रेंड्स को। Grandpa, once upon a time near the water's edge. अब ग्रैंडपा ने स्टोरी स्टार्ट की। ग्रैंडपा ने कहा कि एक बा-, बात की एक वाक़या है जिसमें एक वक्त की बात है जिसमें एक near the water's edge, water के किनारे के करीब, Raunak, excuse me grandpa, what is an edge. अब रौनक ने बीच में इंटरप्ट किया और कहा कि एक्सक्यूज़ मी, एज का मतलब क्या होता है। बच्चों की आदत होती है कि जब कोई बात कही जाती है और उन्हें कुछ समझ नहीं आता तो वहीं टोक कर वो क्वेश्चन पूछ लेते हैं। इसे इंटरप्ट करना कहते हैं और इस तरीके से बीच में किसी को रोकना या टोकना नहीं चाहिए। तो अब ग्रैंडफादर ने क्या कहा, my boy allow me to complete this sentence, मुझे अपना सेंटेंस कंप्लीट करने दो, उसके बाद मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि इसके मीनिंग क्या है। तो चलिए देखते हैं असल स्टोरी क्या थी और ग्रैंडपा ने क्या असल स्टोरी इन्हें सुनाई। तो स्टोरी का नेम है टिट फॉर टैट, यानी जैसे को तैसा, जो जैसा करेगा उसके साथ उसी तरह किया जाएगा। ये इस स्टोरी का नाम है। Once upon a time, a camel and a jackal lived by a river near the water's edge, and on the other, other side of the river there was a village with fields and the farms. एक वक्त का वाक़या है कि एक Camel और Jackel रिवर के करीब रहते थे। ऑन द अदर साइड यानी रिवर के दूसरे साइड, There was a village with fields and farms. River के दूसरे साइड एक विलेज था और वो विलेज में बहुत सारे खेत वगैरह थे। The jackal was very clever. Jackal जो एनिमल है वो बहुत ही क्लेवर एनिमल है, तो Jackel ये एक बहुत ही क्लेवर था। He tried to play a trick on his friend the camel who was happily munching away his food. The jackal began to tempt him to go for a sugarcane treat in a farmer's field. Jackal बहुत ही क्लेवर था। उसने ये सोचा कि मैं एक ट्रिक करता हूँ और अपने फ्रेंड को यानी Camel को उसमें फंसा देता हूँ, उस जाल में फंसा देता हूँ। तो इस तरह उसने क्या किया, जो Camel था वो बहुत ही आराम से अपना खाना चबा रहा था। मंचिंग करना यानी चबाना, तो वो आराम से अपना खाना चबा रहा था। तो Jackel ने कहा कि हम जो शुगर कैन का जो फील्ड है यानी रिवर के दूसरे साइड जो विलेज है जहाँ पर शुगर कैन का फील्ड है वहाँ पर हम जाते हैं और एक ट्रीट करते हैं। At first the camel hesitated but in the end he agreed to go with the jackal to raid the sugar cane field. पहले तो Camel ने उसे मना कर दिया। Jackel ने जब बहुत ज़्यादा फोर्स किया तो वो उसके लिए रेडी हो गया और वो शुगर कैन फील्ड जाने के लिए रेडी हो गए। The jackal sat on the camel's back and the two friends crossed the river. They ate their fill in the sugarcane field. Suddenly the jackal began to howl. Shh, said the camel. You will wake the farmer. अब Jackel को तो तैरने नहीं आता था और Camel के पैर बड़े बड़े होते हैं तो वो आसानी से वो रिवर को क्रॉस Camel ईजिली रिवर को क्रॉस कर सकता था। तो Camel के पीठ पर Jackel बैठ गया और इस तरीके से टू फ्रेंड्स ने इस रिवर को क्रॉस कर लिया। अब दोनों ने फुल होकर शुगर कैन खा लिया जो उनका फेवरेट फूड था। अब उसके बाद क्या हुआ देखिए, शुगर कैन खाने के बाद Jackel ने ज़ोर ज़ोर से चीखना शुरू कर दिया और Camel उसे चुप कराता रह गया कि तुम क्या फार्मर को जगा दोगे, इस तरह उसने कहा। But the jackal went on howling. Sure enough the farmer and his helpers came running to the field. अब जो होना था वो तो हो गया, यानी Jackel ज़ोर ज़ोर से चीखने लगा, Camel के बोलने के बाद भी वो खामोश नहीं हुआ। तो जो होना था यानी फार्मर्स आ गए और उसके हेल्पर्स भी आ गए और सब ने मिलकर Camel को बहुत मारा। The naughty jackal slipped away, but the poor camel could not do so. The farmer beat him and drove him away. Jackel तो बहुत तेज़ीली भाग सकता था, वो भाग गया, लेकिन Camel को भागना नहीं आता तेज़, तो वो नहीं भाग सका और वो मार खा गया। The jackal was waiting for the camel at the riverside. He said, Sorry, brother, but I am in a habit of singing after a good dinner. I hope you didn't mind it much.
अब Jackel तो एक ट्रिक ही करना चाहता था और Camel को सताना ही चाहता था। वो भाग गया और भाग के जाके रिवर के किनारे पर वो खड़ा रह गया क्योंकि उसे स्विम करना नहीं आता था और वो स्विमिंग करके जा नहीं सकता था। वो रुक गया और उसने कहा कि Camel सॉरी, मुझे आदत है कि अच्छा खाना खाने के बाद मैं सिंगिंग करता हूँ और तुमने माइंड नहीं किया होगा। The camel didn't say anything. Camel बहुत मार खा चुका था, उसने कुछ नहीं कहा। He let the jackal sit on his back and enter entered the water, and the in the middle of the water, in the middle of the river, the water was very deep. There was the camel began to take a dip in the river. अब पानी के बीच में पहुंचने के बाद, नदी के बीच में पहुंचने के बाद Camel ने एक डीप ली, यानी एक डुबकी लगाई। The jackal was frightened. Jackal बहुत ज़्यादा डर गया क्योंकि वो स्विमिंग नहीं कर सकता था। What are you doing, you silly fellow? Are you trying to drown me? बेवकूफ़ दोस्त, क्या तुम मुझे डुबाना चाहते हो? No brother, said the camel. Is It's just that I'm in the habit of taking a dip in the river after good meal. I hope you don't mind. Camel ने सेम आंसर दिया और कहा कि नहीं, मुझे भी आदत है कि मैं खाना खाने के बाद एक पानी में डुबकी लेना मेरी आदत है और तुमने इसे माइंड नहीं किया होगा। The naughty jackal learned his lesson. He never troubled the camel again. Naughty jackal समझ गया कि Camel इस तरह से क्यों कर रहा है और वो एक सबक सीख गया और उसके बाद दोबारा उसने कभी भी Camel को तंग नहीं किया। सो, इसे कहते हैं टिट फॉर टैट, यानी जैसे को तैसा। अगर किसी के साथ बुरा करोगे तो ख़ुद के साथ भी बुरा होगा।